हमारे समक्ष आ चुके हैं जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर Manoj Sinha जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। जोरदार तालियां एक बार आप सभी दर्शक बजा दीजिए Manoj Sinha जी के लिए।
बिल्कुल, तो TV9 Bharatvarsh सत्ता सम्मेलन में अब बारी है देश के सबसे गंभीर मुद्दे की, जम्मू और कश्मीर की। पिछले 35 साल में कौन सोच सकता था कि लाल चौक पर हमारा तिरंगा शान से लहराएगा। आज वो तिरंगा लाल चौक की पहचान बन चुका है। नौजवानों के हाथ में पत्थर नहीं, किताबें। अब कश्मीर में कर्फ्यू नहीं लगता, जन्माष्टमी की झांकी और मुहर्रम के जुलूस एक साथ निकलते हैं। डल झील से सिनेमा हॉल तक भीड़ नजर आती है, पर्यटक नजर आते हैं। कश्मीर अब जन्नत की राह पर, ऐसा लगता है निधि, वापस लौट रहा है।
जी हाँ, कश्मीर बदल रहा है। कश्मीर की इस नई कहानी के एक बड़े किरदार आज इस मंच पर आ रहे हैं। पहले एक झलक देख लेते हैं कश्मीर की इस नई कहानी की।
कश्मीर में सुरक्षा की पहरेदारी जरूर है, मगर कश्मीरियों पर अब कोई पहरा नहीं है। लाल चौक पर शान से तिरंगा फहराया जा रहा है। 26 जनवरी के दिन आम कश्मीरी वादियों में बेखौफ घूम रहा है। डल झील के शिकारे बाहें फैलाए पर्यटकों का स्वागत कर रहे हैं। कश्मीर अब जन्नत की राह पर फिर लौट रहा है और कश्मीर की इस नई कहानी की धुरी में है जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल Manoj Sinha. 5 अगस्त 2019 को संविधान से आर्टिकल 370 के हटाए जाने के एक साल बाद Manoj Sinha को उपराज्यपाल की बड़ी जिम्मेदारी दी गई। 4 साल के कार्यकाल में कश्मीर में न केवल आतंकी घटनाओं में कमी आई, बल्कि विकास कार्यों में जबरदस्त इजाफा हुआ। पिछले साल कश्मीर में रिकॉर्ड 2.5 करोड़ से ज्यादा पर्यटक पहुंचे। घाटी में जन्माष्टमी और मुहर्रम के जुलूस कश्मीरियत की असली झलक दिखा रहे हैं। कश्मीर की बदलती कहानी में अभूतपूर्व किरदार निभाने वाले Manoj Sinha 4 दशक से राजनीति में हैं। उत्तर प्रदेश की राजनीति को करीब से समझने वाले Manoj Sinha देश के लोकसभा सांसद और केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं।
तो तालियों की गड़गड़ाहट से इसका स्वागत होना चाहिए। कश्मीर की ये खूबसूरत तस्वीरें किसे अच्छी नहीं लगेंगी। जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल Manoj Sinha हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है Manoj Sinha जी आपका, और मैं चाहूंगा कि आप मंच पर आएं और Manoj Sinha से बातचीत करेंगे मेरे सहयोगी Gaurav Agarwal. Gaurav, over to you.
Thank you Sameer, thank you Nidhi. पहले तो सेशन की शुरुआत हो उससे पहले एक बार जोरदार तालियां हमारे खास मेहमान Manoj Sinha जी के लिए, जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल। और काफी खास ये सेशन है। मनोज जी, 35 साल बाद जम्मू कश्मीर में मुहर्रम का जुलूस भी निकलता है और जन्माष्टमी की शोभा यात्रा भी निकलती है। हिंदू भी शामिल होते हैं और मुस्लिम भी शामिल होते हैं। एक बार जोरदार तालियां इस उपलब्धि के लिए मनोज जी के लिए। मनोज जी के रहते यह मुमकिन हुआ। क्या कहेंगे मनोज जी?
ये सच है कि 34 साल बाद मुहर्रम के आठवें दिन और दसवें दिन का जुलूस जो प्रतिबंधित था वो इस बार निकला और बड़ी संख्या में लोगों ने उसमें हिस्सा भी लिया। मुझे लगता है कि सभी लोगों को उनकी आस्था के हिसाब से अपने त्यौहार मनाने की आज़ादी जम्मू कश्मीर में भी होनी चाहिए जैसी देश में है, और वही काम जम्मू कश्मीर में हुआ है।
नहीं, आपके कार्यकाल को तकरीबन 4 साल होने वाले हैं। एक लाइन में पूछें तो कश्मीर में क्या बदलाव आया है, इस लाइन पर पूछें या पूछें आपसे कि कैसा है अब हमारा कश्मीर, क्या जवाब होगा आपका?
नहीं, 4 साल तो 7 अगस्त 2024 को होगा, लेकिन जो समय बीता है मुझे लगता है 2-3 बातें मैं कहूँगा। एक तो जम्मू कश्मीर वो जगह थी जहाँ भारत के राष्ट्रपति भी एक इंच ज़मीन नहीं ले सकते थे। भारत का सैनिक जम्मू कश्मीर के लोगों की हिफाजत के लिए अपनी जान तो दे सकता था, लेकिन वहाँ एक झोपड़ी नहीं बना सकता था। ये बड़ा बदलाव आया है। सामाजिक तौर पर जब मैं देखता हूँ तो 1.25 करोड़ से ज़्यादा लोगों को सामाजिक और आर्थिक रूप से एम्पावर करने का काम जम्मू कश्मीर में भारत के माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हुआ है। ऐसे लोग जो वेस्ट पाकिस्तान से शरणार्थी बन करके आए थे या पाक अधिकृत कश्मीर से आए थे, देश के दूसरे हिस्सों में उन्हें भारत के नागरिक का दर्जा प्राप्त था, सारे अधिकार प्राप्त थे, जम्मू कश्मीर में नहीं था। वो पूरी तरह से अब सामाजिक और आर्थिक रूप से एम्पावर हुए हैं। दूसरी बात, वहाँ की जो नारी शक्ति थी, खासतौर से हमारी बहनें थीं, वो जम्मू कश्मीर की कोई लड़की अगर दूसरे से शादी करती थी तो मुझे लगता है वो सारे अधिकार खो देती थी। तो एक 50% आबादी को एम्पावर किया। कश्मीरी माइग्रेंट, उस जिसमें विशेष रूप से कश्मीरी पंडित हैं, मुझे लगता है कि लंबे समय से आतंकवाद का दंश झेला था, आज वो भी खुद को ताकतवर महसूस करते हैं। समाज का एक बड़ा वर्ग जिसे हम अति पिछड़ा वर्ग करते हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस कहते हैं, देश के दूसरे हिस्से में भारत के संविधान के अनुरूप उन्हें आरक्षण की व्यवस्था थी, नौकरियों में, पंचायत और यूएलबीज के चुनाव में, शिक्षा में, वो जम्मू कश्मीर में नहीं था, वो भी उन्हें प्राप्त हुआ है।
मैं कहूँ कि गुजर, बकरवाल, गद्दी, सिप्पी, सीना, ये जो आदिवासी थे, पूरे देश में फॉरेस्ट राइट एक्ट पार्लियामेंट के कानून के बाद लागू हो गया था। जम्मू कश्मीर में अभी जाकर के हमें लागू करना पड़ा। एक बड़ा समुदाय था पहाड़ी भाइयों का, जिन्हें, जिनकी लंबे समय से मांग थी आरक्षण की, अभी देश की संसद ने उन्हें भी आरक्षण दिया है और इस बात का ध्यान रखते हुए दिया है कि पहले से जो गुजर, बकरवाल, गद्दी, सिप्पी, सीना लोग थे, इनके आरक्षण को बिना छेड़े हुए पहाड़ी समुदाय के 14 लाख लोगों को आरक्षण देने का काम किया। तो ये तो सामाजिक रूप से मैंने बतलाया। दूसरी बात अगर मैं कहूँ तो आर्थिक रूप से जम्मू कश्मीर में गतिविधियां बढ़ी हैं। अभी आपने दिखाया कि ढाई करोड़, ढाई करोड़ वो नहीं है, दो करोड़ बारह लाख लोग पिछले साल आए थे।
जी। हम्म।
उसके एक साल पहले एक करोड़ अट्ठासी लाख लोग आए थे एज ए टूरिस्ट। और फॉरेन टूरिस्ट का इन्फ्लक्स ढाई गुना बढ़ा है जी ट्वेंटी के आयोजन के बाद। आर्थिक मोर्चे पर भी कोविड के दौरान भी हमारी जीडीपी की ग्रोथ जो है वो पॉजिटिव थी। टैक्स रेवेन्यू की अगर मैं बात करता हूं तो देश का जो नेशनल एवरेज है उससे बेहतर जम्मू कश्मीर परफॉर्म कर रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं तो आज डेढ़ लाख करोड़ रुपए के हाईवे और टनल के प्रोजेक्ट चल रहे हैं।
हम्म।
प्रोजेक्ट पूरी करने की रफ्तार हमारी दस गुनी बढ़ गई है। मुझे याद है अट्ठारह उन्नीस में जहां नौ हज़ार दो सौ उनतीस प्रोजेक्ट पूरी होती थी, पिछले साल हमने बानवे हज़ार पाँच सौ प्रोजेक्ट पूरा किया और इस साल एक लाख से ज़्यादा प्रोजेक्ट हम पूरा करेंगे।
क्या बात,
ट्रांसपेरेंसी की अगर मैं बात करूं तो जब मैं गया था तो ई सर्विसेज के नाम पर चालीस सर्विसेज थी। आज हम देश में नंबर एक हैं, ग्यारह सौ से ज़्यादा ऑनलाइन सर्विसेज हम लोगों को दे रहे हैं। और पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट की अधिकांश सर्विसेज को हमने ऑटो एस्केलेशन मोड में कर दिया।
ठीक है।
इसका मतलब ये हुआ कि पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट में अगर समय सीमा है पंद्रह दिन की, पंद्रह दिन में अगर आम आदमी को वो सर्विस नहीं मिली तो सोलहवें दिन एस्केलेट होकर के वो हायर ऑफिसर के पास चला जाएगा, तो उस ऑफिसर पर फाइनेंशियल पेनाल्टी भी लगेगी और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन भी हो सकता है।
हम्म।
आठ सौ नवासी लोगों पर फाइनेंशियल पेनाल्टी लग चुकी है।
लग चुकी है।
एक अंत दो तीन बातें और कहूंगा, थोड़ा समय दीजिए।
प्लीज प्लीज प्लीज।
भूमि कानून वहां का बड़ा ही रिग्रेसिव था। मैंने हमारे यहाँ लोग, कई लोग ये मानते हैं कि अगर महाभारत काल में भी डिजिटाइजेशन हो गया होता तो शायद पांच गांव का ही मसला था, भगवान कृष्ण ने वो मसला सुलझा दिया होता, महाभारत ना हुआ होता। हमारे यहाँ जो पटवारी थे वो कलेक्टर से ज़्यादा ताकतवर थे और ढाई सौ के आसपास लोग थे जो लैंड रिकॉर्ड देखना जानते थे, पढ़ना जानते थे। वो पूरी तरह से डिजिटाइज करके हिंदी, अंग्रेजी और उर्दू तीन भाषाओं में लैंड रिकॉर्ड सबको उपलब्ध करा दिया गया है और वो सब कुछ ऑनलाइन उपलब्ध है। तीसरी बात मैं कह सकता हूं कि holistic agriculture development plan, tourism, industry, ये ऐसे सेक्टर हैं जिसमें जम्मू कश्मीर प्रशासन का बड़ा फोकस रहा है। जो होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्लान हमने बनाया है, आज हम किसानों की आमदनी के मामले में देश में पांचवें नंबर पर हैं। ये पिछले तीन सालों में ग्यारहवें स्थान से पांचवें पर पहुंचे हैं। और आज मैं आपके मंच से देश को कहना चाहता हूं कि एच ए डी पी के इम्प्लीमेंटेशन के बाद पंजाब हरियाणा को हम पीछे छोड़ेंगे, हम देश में नंबर एक होंगे। इस तरह का प्लान हमने बनाया है। टूरिज्म की बात मैंने आपको बता दी है। तीसरा, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, वहाँ प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आज़ादी से लेकर के दो हज़ार इक्कीस तक कुल मोटे तौर पर तेरह चौदह हज़ार करोड़ आया था। आज नब्बे हज़ार करोड़ के प्रस्ताव हमारे पास हैं। पंद्रह हज़ार करोड़ के प्रस्तावों का काम जमीन पर चल रहा है और मैं आश्वस्त करना चाहता हूं कि जो प्रस्ताव आए हैं उन्हें सही में अमली जामा पहनाने में हमें सफलता मिलेगी। एक बात आप दिखा रहे थे, अब पत्थरबाजी इतिहास की घटना हो गई है। झेलम के किनारे रात को बारह बजे भी नौजवान गिटार बजाते हुए आपको मिल जाएंगे। अगर मैं अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन की बात करूं तो पेडेस्ट्रियन मार्केट यूरोप के बाद मुझे लगता है कि दिल्ली से बेहतर श्रीनगर में आपको दिखाई पड़ेगी। अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन के मामले में भी जम्मू कश्मीर ने ऊंची छलांग लगाई है। एक बच्ची मुझे मिलने आई थी, अभी दस दिन पहले की बात है।
अच्छा, हम्म,
एक समूह था बच्चियों का, तो मैंने टाइम दिया था, तो मैंने पूछा बताओ कोई बात है? कहा नहीं साहब, मैं केवल आपको धन्यवाद देने आया हूं। उन्होंने कहा क्यों? कहा कि मैंने तीन साल में ही डिग्री प्राप्त कर ली ग्रेजुएशन की। मेरा भाई सात साल में ग्रेजुएट हुआ था, क्योंकि पाकिस्तान के इशारे पर एक सौ बीस दिन बंद काल होती थी, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, बिजनेस सब कुछ ठप रहता था। वो भी अब इतिहास की घटना हो गई। तो अब पड़ोसी बंद काल नहीं देता, अब जम्मू कश्मीर प्रशासन कैलेंडर जारी करता है कि ये पढ़ाई का, का कैलेंडर है, ये त्योहारों का कैलेंडर है।
क्या बात, मतलब आपने ठान लिया कि काया पलट कर रख देंगे कश्मीर की। लेकिन मनोज जी, कुछ लोग कहते हैं कि कश्मीर में शांति नहीं आई है। वो कहते हैं कि घाटी के नौजवान बस शांत बैठे हैं क्योंकि वहां सुरक्षा बलों का पहरा बहुत है, जेल जाने का डर है, मुकदमों का डर है। आप कह रहे हैं कि कश्मीर का नौजवान अब तीन साल में डिग्री हासिल करता है।
मैं दो बात कहना चाहता हूं। देश के लोकतंत्र ने आज़ादी दी हुई दी हुई है लोगों को कुछ भी कहने की। कई पैमाने हैं। एक, हिंसक घटनाएं कितनी हुई, दूसरी, सामान्य नागरिक कितने मारे गए, और तीसरी, सुरक्षा बल कितने मारे गए। अगर आप तुलना करेंगे पिछले चार वर्षों की, उसके पहले की चार वर्षों की, तो मोटे तौर पर पचहत्तर प्रतिशत से ज़्यादा कमी आई है।
दूसरी बात, चाहे वो तिरंगा यात्रा हो, मेरी माटी मेरा देश का कार्यक्रम हो, पुलवामा और शोपियां की चर्चा दूसरे कारणों से होती थी। और वहाँ आठ हजार दस हजार नौजवान भारत का तिरंगा लेकर भारत माता की जय के नारे लगा रहा है। ये परिवर्तन कुछ लोगों को समझ में नहीं आता है। फोर्सेस का डिप्लॉयमेंट, सीआरपीएफ, आर्मी, वो अगर आप देखेंगे तो पहले की तुलना में काफी कम हो गया। ये ऐसे संकेत हैं। अब शाम होता था तो लोग इंतजार करते थे कि जल्दी घर चलें। अब आप जाइए, मैं आपको दावत देता हूं, जाके श्रीनगर देखिए, नाइट लाइफ का आनंद लेते हुए वहां के नौजवान दिखाई पड़ेंगे।
क्या बात है मनोज जी, क्योंकि आपसे बात हो रही है तो धारा 370 की बात ना हो ये नामुमकिन है। आपको 370 हटाने जाने के बाद कश्मीर की जिम्मेदारी दी गई। मैं सीधा पूछता हूं, जब आप वहां पर पहुंचे आपको क्या चुनौतियां वहां दिखाई पड़ी और कितना बड़ा आपको वहां चैलेंज दिखा जिसको आपको लगा कि यार इससे लड़ना सबसे मुश्किल है?
370 5 अगस्त 2019 को समाप्त, मैं एक साल बाद गया था।
जी।
जब मैं पहुंचा था तो मुझे लगा था कि सामान्य रूप से कोई भी परिवर्तन वहां की सामान्य जनता स्वीकार कर ले तब परिवर्तन का अर्थ होता है। उसके लिए मैंने प्रयत्न किया और मैं कह सकता हूं कि भारत के प्रधानमंत्री जी, देश के गृह मंत्री जी और उनकी नीतियों के कारण ये संभव हो पाया, क्योंकि अब जो दिल्ली में सरकार है वो शांति खरीदने में विश्वास नहीं रखती है। पहले शांति खरीदी जाती थी, अब जो दिल्ली की सरकार है या जम्मू कश्मीर का जो प्रशासन है वो अस्थायी रूप से शांति स्थापित करने में भरोसा रखता है और वही काम हम कर रहे हैं।
शांति खरीदी जाती थी मतलब?
शांति खरीदी जाती थी मतलब जो लोग शांति में बाधक थे उनसे बातचीत की जाती थी। ऐसे लोग जिनको जेल में होना चाहिए था उनको सरकारी हवाई जहाज से श्रीनगर से बुला करके दिल्ली में बातचीत की जाती थी। यही शांति खरीदी जाती थी। जाने के बाद मैंने चौवन ऐसे लोगों को सरकारी नौकरियों से बाहर किया है जिनका कहीं न कहीं सीधा संबंध आतंकवादी घटनाओं से रहा है। जिस बड़े आतंकवादी का आप नाम जानते हैं उसके परिवार के लोग सरकारी नौकरी में थे। तो मैं समझता हूं कि मेरी बात यहाँ के लोग समझ रहे हैं, आप समझ जरूर रहे हैं लेकिन ना समझ बनने की कोशिश कर रहे हैं।
नहीं, हम तो चाहते हैं मनोज जी से आज सब कुछ समझे, कुछ भी ऐसा ना रह जाए जो TV9 के दर्शकों को समझने को रह जाए। आपने अभी पर्यटन की बात की, रोजगार की बात की, कश्मीर के कायापलट की बात की और जाहिर सी बात है वो दिख भी रहा है। पत्थरबाजी कम हुई है, आतंकवाद पर करारी चोट की है, लेकिन एक नई समस्या कश्मीर में दिख रही, नई नहीं है लेकिन इधर में काफी दिखी है, टारगेटेड किलिंग। उसको लेकर हम अभी भी देखें तो एक चिंता का विषय है वो कश्मीर में।
देखिए, कश्मीर में एक छोटी घटना होती है तो उसे आप जैसे पत्रकार या देश दूसरे हिसाब से देखता है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का जो आंकड़ा है, गृह मंत्रालय का, जो मैं समझता हूं कि अधिकृत है, उसमें अगर आप देखेंगे तो जम्मू कश्मीर सबसे नीचे है। हाँ, ये सच है कि कुछ घटनाएं ऐसी हुई हैं और नहीं होनी चाहिए, क्योंकि एक व्यक्ति की भी जान जाती है तो किसी भी संवेदनशील प्रशासन के लिए वो ठीक नहीं है। मैंने इसकी भी कोशिश हम कर रहे हैं और आतंकवादियों के खिलाफ केवल कार्रवाई हो, इस ये काम हम नहीं कर रहे हैं। पूरे आतंकवाद के इकोसिस्टम को जड़ से समाप्त कर दिया जाए, इस दिशा में प्रयत्न हो रहा है। मैं मानता हूं कि उस स्थिति में भी हम जल्दी आ जाएंगे और जो भी घटनाएं हुई उनमें कोई बचा नहीं है, उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की गई है और मुझे लगता है कि वो दिन भी देश देखेगा जब इससे भी जम्मू कश्मीर पूरी तरह से मुक्त होगा।
तो मनोज जी, आप ये कह रहे हैं कि वो छोटी घटनाएं हैं जो टारगेटेड किलिंग हो रही है, उनको टारगेटेड किलिंग बना के पेश किया जा रहा है।
नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि वो छोटी घटनाएं हैं, मैंने कहा कि कुछ छिटपुट घटनाएं ऐसी हुई हैं, ये सच है, लेकिन उन घटनाओं पर भी हमारी पैनी निगाह एक एक घटना की पूरी तरह से जांच हुई है और उसके फॉरवर्ड और बैकवर्ड लिंकेजेज तक हम गए हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
सभी घटनाओं में गिरफ्तारियां हुई हैं।
हम्म।
भारत के कानून के मुताबिक जो कार्रवाई है वो कार्रवाई की जा रही है और जो भी सक्रिय तंजीमें आज की स्थिति में उनके टॉप कमांडर जहां होने चाहिए वहीं पहुंच गए।
हम्म। अ, मनोज जी, टारगेटेड किलिंग पर अभी तक हमने देखा था वहां पर बाहर से आए हिंदुओं को निशाना बनाया जा रहा था, लेकिन अब कुछ सिख परिवारों को भी निशाना बनाया जा रहा है। इसके पीछे कोई मॉडस ऑपरेंडी देखते हैं आप?
नहीं, मुझे लगता है कि इसको इस तरह से नहीं कहना चाहिए। केवल हिंदू मारे गए हैं या सिख मारे गए ऐसा नहीं है, मुसलमान भी मारे गए। तो उसमें ये भेदभाव उन लोगों ने नहीं किया है क्योंकि उनको हिंदू सिख मुसलमान से लेना देना नहीं है। ये देश का और दुनिया का ध्यान आकर्षित करने के लिए है कि हमारी भी प्रेजेंस अभी है, हम कुछ कर सकते हैं। मुझे लगता है केवल इसके लिए घटनाएं की जाती है।
तो कौन है ये लोग टारगेटेड किलिंग वाले?
ये
कश्मीर के हैं, बाहर से आए हैं, कौन है ये लोग?
नहीं, स्वाभाविक रूप से हमारे पड़ोसी के इशारे पर जो लोग काम करते हैं वो हैं, इसमें कहीं किसी को भ्रम नहीं होना चाहिए।
आप कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड है।
एकदम मैं जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं।
ठीक है, तो ये ये बहुत बड़ी बात आप कह रहे हैं, लेकिन अभी एक और नया पैटर्न दिख रहा है मनोज जी, वहां पर घाटी शांत है लेकिन बॉर्डर के इलाकों में पाकिस्तानी आतंकवादी दाखिल हो रहे हैं। एक नया पैटर्न दिखाई दे रहा है, क्या सच्चाई है और सीमा पार से घुसपैठ कैसे हो रही है ये?
नहीं, सीमा पार से घुसपैठ हो इसकी कोशिश बराबर होती रही।
हम्म।
आप सबको मालूम है कि युद्ध विराम की स्थिति कई वर्षों से है लेकिन इसका लाभ उठा करके कई आतंकवादी संगठन पाकिस्तान के किसके इशारे पर आते हैं, मुझे लगता है लोग जानते हैं, ये कोशिश करते हैं। टोपोग्राफी बड़ी डिफिकल्ट है। कश्मीर में पहले ज़्यादा दिक्कतें थीं, इसलिए हमारा भी फोकस कश्मीर घाटी में था। बीच में इन लोगों ने कोशिश की है रजौरी पुंछ का जो इलाका है उसको थोड़ा डिस्टर्ब किया जाए। बीच में एक दो दुखद घटनाएं हुई जिसमें हमारे आर्मी के कई बहादुर जवान शहादत दिए। वहाँ भी 360 डिग्री सिक्योरिटी अरेंजमेंट आर्मी हमारे सीएपीएफ और जम्मू कश्मीर पुलिस ने किया है और मुझे लगता है कि उसे भी नियंत्रित हम पूरी तरह से कर लेंगे।
अच्छा, जब आप बात पाकिस्तान की करते हैं तो कुछ कश्मीर के नेता, मैं नाम लेता हूं, फारूक अब्दुल्ला कहते हैं कि पाकिस्तान से बातचीत करने की जरूरत है, बातचीत से ही मसला हल हो सकता है और बात नहीं होगी तो कश्मीर का हाल गाजा जैसा हो जाएगा।
कौन क्या कहता है इस पर प्रतिक्रिया देने में नहीं आया हूं। मैं भारत सरकार और जम्मू कश्मीर प्रशासन की नीति स्पष्ट करना चाहता हूं कि पाकिस्तान जब तक सुधरेगा नहीं, हम कोई बातचीत पाकिस्तान से नहीं करने वाले हैं। अगर हमको बात करनी होगी तो जम्मू कश्मीर के लोगों से, जम्मू कश्मीर के युवाओं से बात करेंगे और उनके लिए जो भी सुविधा चाहिए वो हम उपलब्ध कराएंगे।
तो लगता नहीं कि वो सुधरेंगे, तो क्या फिर बात नहीं होगी कभी?
नहीं सुधरेंगे तो कभी नहीं होगी।
कभी बात बिल्कुल होगी नहीं।
मैंने
Talk and terror can't go together, आप ये कह रहे हैं।
यस, टॉक और टेरर दोनों साथ साथ नहीं चलेंगे।
अब बात पीओके की होने लग गई है आजकल मनोज जी, और पीओके के बारे में बोलने लग गए हैं अब बहुत सारे बीजेपी के नेता। पीओके पर क्या आप, आप क्या कहना चाहेंगे?
कुछ काम विदेश मंत्रालय के जिम्मे छोड़ देना चाहिए। मुझे लगता है कि इस सीमा को हम लोगों को समझना चाहिए।
नहीं, लेकिन पीओके में भारत जिंदाबाद के नारे लगते हैं और वहां लोग कहते हैं दरवाजा खोल दो, अब हमें भारत की तरफ जाना है।
मैंने कहा आपको कि ये हम लोगों का काम नहीं है। भारत में विदेश मंत्रालय बहुत सक्षम मंत्रालय है, तो उन्हें उनका काम करने दीजिए।
ठीक है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन पिछले साल दिसंबर में सुप्रीम कोर्ट में धारा 370 पर सुनवाई हो रही थी, तब जिनका आपने कहा कि मैं किसी की प्रतिक्रिया देने नहीं आया हूं किसी के बयान पर, उन्होंने एक बहुत बड़ा आरोप लगाया। मुफ्ती परिवार, अब्दुल्ला परिवार, वो साफ कह रहे हैं कि भाई हमें नजरबंद कर दिया जाता है जब भी ऐसा कुछ होता है, तो ऐसा कुछ करते हैं हम।
देखिए, 370 पर अब देश की सर्वोच्च न्यायालय ने अपना फैसला सुना दिया है। भारत में, हमारे देश में सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के बाद मुझे लगता है कि विराम हो जाता है, तो वो चैप्टर अब क्लोज हो गया। कुछ लोगों की बात आप कर रहे हैं, मैं आपको इस मंच से कह रहा हूं कि एक भी राजनीतिक व्यक्ति न हिरासत में है, न उसके खिलाफ कोई कार्रवाई हम करते हैं। हाँ, ऐसे लोग जो भारत की एक संप्रभुता, एकता और अखंडता में बाधा हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, आगे भी होगी। लेकिन राजनीतिक गतिविधियों की पूरी आज़ादी और सबको आज़ादी है। क्या-क्या बयान लोग देते हैं, मुझे लगता है उन बयानों को मुझे उद्धृत करने की जरूरत नहीं है। अगर आज़ादी नहीं रहती तो इस तरह का बयान दे करके भारत में ही आप रह सकते हैं, दुनिया के दूसरे देश में नहीं रह सकते हैं।
मनोज जी, अभी मैंने कुछ दिन पहले एक फोटो देखी, आपने खेलो इंडिया की वहां शुरुआत की, स्नोफॉल हो रहा था और आप उस बर्फबारी में खड़े होकर उसकी शुरुआत कर रहे थे और युवा बड़ा उत्साही था। और मैंने भी एक फीडबैक देखा है आपका कि आपका युवा से कनेक्ट बहुत अच्छा है कश्मीर में। तो वो युवा अब क्या सपने वो देख रहा है और क्या आप युवा के युवा के मन को भाप पा रहे हैं कश्मीर के?
देखिए, जम्मू कश्मीर के युवाओं की आकांक्षा भी भारत के बाकी हिस्से के युवाओं की आकांक्षा से पूरी तरह से मिल गई है। और जिस विंटर स्पोर्ट्स की आप बात कर रहे हो, चौथा एडिशन था और काफ़ी अच्छा कार्यक्रम वो गुलमर्ग में होता। उस दिन बर्फ़ गिर रही थी, उस कार्यक्रम के उद्घाटन के समय हम लोग वहाँ मौजूद थे। एक बात मैं ज़रूर बताना चाहता हूँ कि PMDP, prime minister's development plan 2015 में जब 14 में बाढ़ आई थी, उसके बाद नरेंद्र मोदी जी ने घोषित किया था। उसके कारण स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर जम्मू कश्मीर का काफ़ी बेहतर हो गया है। हर ज़िले में स्टेडियम, इंडोर स्टेडियम और ज़िलों तक नहीं बल्कि कई तहसीलों और ब्लॉकों में भी बन गया है। हर पंचायत में प्लेफील्ड बना दिए गए हैं। ऐसा, ऐसी शायद कोई पंचायत होगी जहां ज़मीन न हो वहीं प्लेफील्ड नहीं है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज से पाँच साल पहले तीन लाख चार लाख लोग स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में भाग लेते थे। पिछले साल पैंसठ लाख से ज़्यादा नौजवानों ने डिफरेंट डिसिप्लिन्स में स्पोर्ट्स के भाग लिया है। और अंतिम बात, स्पोर्ट्स का हमारा बजट अगर पर कैपिटा आप देखेंगे तो देश में सबसे ज़्यादा है।
हमने तो तस्वीर सचिन तेंदुलकर की भी देखी श्रीनगर की सड़कों पर क्रिकेट खेलते हुए।
और उस दिन मैं श्रीनगर से जम्मू वापस आ रहा था, उनका फ़ोन आया था मुझे, लेकिन मैं फ़्लाइट में था। उन्होंने मुझे जो फ़ोन पर बताया, उन्होंने कहा कि साहब मैं आकर के बहुत अभिभूत हूँ, जैसा मैंने बाहर सुना था वैसा कश्मीर नहीं है, बल्कि कश्मीर वास्तव में बदल गया है।
कश्मीर बदल गया, ये वो तस्वीर बताती है। एक बदलाव और लोग चाहते हैं कश्मीर में, और खासकर पॉलिटिकल पार्टियां चुनाव को लेकर क्या तैयारियां हैं उसकी, स्टेटहुड को लेकर क्या तैयारियां हैं?
नहीं, मुझे लगता है कि इसमें किसी को कंफ्यूजन नहीं है। देश के गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने जब पार्लियामेंट में धारा 370 और 35 से हटाने का प्रस्ताव रखा था, उसी समय उन्होंने तीन बातें कही थी। एक, पहली बात उन्होंने कही थी कि इस असेंबली की सीटें बढ़ रही हैं तो उनकी बाउंड्री कौन तय करेगा।
निश्चित रूप से डिलिमिटेशन कमीशन बना जस्टिस रंजना देसाई की अध्यक्षता में, उसने काफ़ी मेहनत करके डिलिमिटेशन का काम पूरा कर दिया। डिलिमिटेशन के बाद अब 2018 की वोटर लिस्ट पर तो चुनाव नहीं होता, नई वोटर लिस्ट बननी थी, पाँच साल में बहुत सारे यंग वोटर्स बने थे, वो काम पूरा हो गया।
श्योर जी,
लोकसभा के चुनाव होने जा रहे हैं, बारह तारीख को full election commission Jammu Kashmir आ रहा है। तो गृहमंत्री जी ने दो बात कही थी, डिलिमिटेशन फर्स्ट, इलेक्शन सेकंड, और तीसरी बात कही कि स्टेटहुड एट अप्रोप्रिएट टाइम, और वही एफिडेविट भारत सरकार ने देश की सर्वोच्च न्यायालय में भी दिया है। तो मैं समझता हूं कि लोकसभा के चुनाव देश के चुनाव के साथ होने जा रहे हैं। सितंबर के पहले, सितंबर तक विधानसभा के चुनाव हो जाएंगे और जब उचित समय आएगा तो स्टेटहुड भी भारत सरकार देगी।
आप ये कह रहे हैं कि सितंबर तक वहां पर चुनाव हो जाएंगे?
हम हम नहीं कह रहे हैं, ये हमने एफिडेविट दिया हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा तो होंगे ही, निश्चित होंगे, एकदम निश्चित रूप से।
हम्म, ठीक है, तो सितंबर तक। और स्टेटहुड की कोई टाइमलाइन?
लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूं कि ये काम इलेक्शन कमीशन का है, तो इलेक्शन कमीशन जब भी निर्देश देगा हम चुनाव कराने के लिए तैयार हैं,
जी, स्टेटहुड की कोई टाइमलाइन देना चाहेंगे आप?
At appropriate time.
Okay, at appropriate time. Very well, very well said. Kashmiri पंडितों को बसाने को लेकर बहुत वहां पर आपकी सरकार का एक बहुत फ्लैगशिप प्रोग्राम है और कश्मीरी पंडित दोबारा 370 हटाने के बाद एक नंबर कोई दे सके उपराज्यपाल Manoj Sinha जी, कितने बसाए गए और कितने गैर कश्मीरियों ने, क्योंकि कहा गया है कि कश्मीर में आप कोई भी जाके जमीन खरीद सकता है, तो कितने गैर कश्मीरियों ने वहां जमीन खरीदी या वहां कश्मीर में रह रहे हैं?
ये इसको दो तरह से समझिए कि नब्बे के दशक में बड़ी संख्या में कश्मीरी पंडित और भी लोग कश्मीर घाटी से निकल गए, आकर के जम्मू और देश के दूसरे हिस्सों में बसे। भारत सरकार ने जो रिहेबिलिटेशन पैकेज बनाया उसमें क्या क्या चीज़ें रखी। एक, मनमोहन सिंह जी की सरकार के समय तीन हजार नौकरियां और तीन हजार घर उनके लिए वैली में। फिर मोदी जी जब प्रधानमंत्री हुए तो एक दूसरा तीन हजार नौकरी और तीन हजार घर। दुर्भाग्य की बात यह थी कि ये पद भरे नहीं जाते थे और जमीन नहीं उपलब्ध है इस नाम पर घर बनाए नहीं जाते थे। आज मैं ये कहना चाहता हूं कि छह हजार के छह हजार पद तेईस को छोड़ करके सारे भर दिए गए थे। अभी कुछ लोग और अच्छी नौकरी पा गए हैं तो रिजाइन कर दिए, ढाई सौ पद रिक्त हैं जिनका विज्ञापन हम दस दिन में निकालने जा रहे हैं। छह हजार घरों के लिए जमीन उपलब्ध करा दी गई, ढाई हजार से ज़्यादा घर बन करके तैयार हो गए हैं और मैं कहना चाहता हूं कि अगले साल सारे घर बन जाएंगे। दूसरी बात, इन जो टारगेटेड किलिंग की बात आप कर रहे थे, एक दो हमारे कश्मीरी पंडित साथी जो सरकारी नौकरी में थे, उनकी दुखद और निर्मम हत्या हुई थी, तो उनसे मैं निरंतर संपर्क में हूँ।
जी।
मेरे ऑफिस में एक सेल है जो निरंतर संपर्क रखती है और वैली के हर जिले में भी डीसी ऑफिस में एक सेल है जो इनके साथ संपर्क में रखती है।
हम्म हम्म
मैं बहुत जिम्मेदारी से बात कहना चाहता हूँ कि कश्मीरी माइग्रेंट, खासतौर से कश्मीरी पंडित, पूरी तरह से सुख शांति से हैं।
हम्म
और मैं आपसे ये ज़रूर कहूँगा कि आप आइए, आने वाले दिनों में श्रीनगर और वैली में कश्मीरी पंडित भी दिखेंगे, उनके घर भी दिखेंगे और बाकी लोगों के घर भी दिखेंगे।
कितना वक्त, कोई समय सीमा इसकी?
देखिए, कुछ चीज़ें हैं जो टीवी डिबेट की नहीं होती हैं, इसकी समय सीमा खींचना मैं समझता हूँ कि उसको बांधिए मत। ये अनवरत चलने वाली निरंतर प्रक्रिया है, ये प्रारंभ हो गई है और आगे ये चलती रहेगी।
एक और बात बहुत उठती है कश्मीर में और आपकी सरकार में उसको लेकर काम भी हुआ है कुछ, मंदिरों का जीर्णोद्धार। कई सारे मंदिर हैं जिनके जीर्णोद्धार की आवाजें उठती हैं, तो आपकी सरकार का या आपका कुछ प्लान है इस पर?
नहीं, ये जितनी भी हेरिटेज साइट्स हैं उनके रेस्टोरेशन और प्रिजर्वेशन के लिए 200 करोड़ रुपए हमने रखे थे।
हम्म
ढेर सारे मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारे हमने बनाए हैं। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट में भी कुछ इस तरह के निर्माण हुए हैं और ये काम अनवरत चलता रहेगा।
बगल में अभी पड़ोसी जिनकी आप बात कर रहे थे, चुनाव हुए, लेकिन वो चुनाव कैसे हुए सबने देखा, और उसके बाद कहा जा रहा है कि वहां पर, क्योंकि लोकतंत्र तो वहां पर है ही नहीं, बैक स्टेट से कैसे वहां पर सरकार चलती है उसके बारे में हम सब जानते हैं। क्या वहां पर अस्थिर सरकार का कोई असर कश्मीर पर पड़ने की संभावना है?
मुझे लगता है कि वो कोशिश चाहे जो करें, कोई असर जम्मू कश्मीर पर पड़ने वाला नहीं है। अब जम्मू कश्मीर की आवाम इस बात को जान गई है कि जम्मू कश्मीर का भविष्य भारत के साथ जुड़ा हुआ है।
हम्म
पाकिस्तान ने केवल वहां के युवाओं को गुमराह किया है, बेगुनाह लोगों की जान गई है। इसके अलावा पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर में कुछ नहीं किया है।
और उस इलेक्शन प्रोसेस में आतंकवादी जो भारत का सबसे बड़ा मोस्ट वांटेड है, उसके बेट, उसके बेटे तक ने इलेक्शन लड़ा, तो उसके बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं, मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं।
यहां बहुत सारे जर्नलिस्ट बैठे हैं, बहुत सारे डिफेंस एक्सपर्ट हैं, कई बार हमसे कहते हैं कि डुअल फ्रंट पर कभी भारत को चुनौती झेलनी पड़ सकती है। पाकिस्तान की तो आप बात कर रहे हैं, लेकिन चीन उसके साथ भारत के खिलाफ साजिशें रचने की कोशिशें करता है, तो हम उसके लिए कितना तैयार हैं मनोज जी?
नहीं, मुझे लगता है कि मैंने आपको पहले भी कहा है, कुछ काम भारत के विदेश मंत्रालय का है, तो विदेश मंत्रालय इसीलिए बना है। आप अनावश्यक मुझे वहीं घसीट ले रहे हैं, मैं जाऊंगा नहीं। मैं अपनी सीमा और मर्यादा जानता हूं।
अच्छा, ठीक है, बहुत अच्छी बात है।
आ, मनोज जी, गाजीपुर की याद आती है आपको? याद तो आती होगी।
नहीं, स्वाभाविक रूप से आएगी, मेरा जन्म स्थान है, मेरी कर्मभूमि रही है और एकदम आती है। मैं निरंतर वहाँ के लोगों के संपर्क में भी हूँ।
और गाजीपुर की राजनीति की?
नहीं, राजनीति से मैं अब 7 अगस्त 2020 से दूर हूँ।
तो क्या मैं पूछूं कि 2024 में Manoj Sinha कोई कैंडिडेट है लोकसभा चुनाव के या नहीं?
मेरे पास अभी एक बहुत महत्वपूर्ण काम है जम्मू कश्मीर का, और उसको मैं पूरी ईमानदारी से अपनी क्षमता के हिसाब से कर रहा हूं। और मुझे लगता है कि ये माता वैष्णो देवी या बाबा अमरनाथ ने कोई मेरा सत्कर्म रहा होगा कि ये काम मुझे दिया है। जम्मू कश्मीर भारत के बाकी राज्यों की तरह पूरी तरह बन जाए, मैं समझता हूं ये मेरे लिए सबसे सौभाग्य की बात होगी।
क्या बात है, एक बार जोरदार तालियां हो जाए Manoj Sinha जी के लिए। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल Manoj Sinha ने जी बड़े बेबाकी से तमाम सवालों के जवाब दिए। सर बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए।
धन्यवाद।
Thank you sir.
बहुत बहुत शुक्रिया Manoj Sinha जी, कश्मीर की नई कहानी बताने के लिए। मैं चाहूंगा बस थोड़ा सा इंतजार आप कर लें मंच पर, और क्योंकि TV9 नेटवर्क के chief revenue officer Amit Tripathi ji से मैं गुजारिश करूंगा कि वो मंच पर आएं और Manoj Sinha जी का सम्मान करें शॉल उड़ाकर। तो तालियों की गड़गड़ाहट के साथ एक बार फिर स्वागत Manoj Sinha जी का, जिन्होंने नए कश्मीर की कहानी आज दिल खोलकर हमारे सामने रखी।